Hello dear students, मैं फिर से आपका स्वागत करता हूं kalyani juniors पर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मैं आपको मैथ्स पढ़ा रहा हूं। मैथ्स के दो वीडियोस हम ऑलरेडी दे चुके हैं, जिसमें कि हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी थी। हमने कुछ नंबर्स के इंट्रोडक्शन पढ़े थे, जिसमें कि हमारे थे natural number, whole number, integers और rational numbers. इन चारों नंबर्स को हमने डिटेल में डिस्कस किया था उन वीडियोस में। ठीक है, हमने उनकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी। कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी हमने? हमने पढ़ी थी क्लोज़र, कम्यूटेटिव, एसोसिएटिव और हमने पढ़ी थी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज़। ठीक है, नंबर्स की ये प्रॉपर्टीज़ पढ़ने के बाद हम लोग किसके ऊपर मूव करेंगे? हमारी एक्सरसाइज के ऊपर। ठीक है बच्चों, तो ncert बुक की जो हमारी एक्सरसाइज वन पॉइंट वन है उसका फर्स्ट क्वेश्चन हम आप करने जा रहे हैं सॉल्व। ठीक है, तो बोर्ड पर आपको जो सोल क्वेश्चन दिख रहा है हम उसे पढ़ेंगे अच्छे से। यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टी फाइंड। क्या करना है हमें? कोई भी कोई एक प्रॉपर्टी जो इसमें लगती है, प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी ना, क्लोजर, कम्यूटेटिव, एसोसिएटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव, तो उनमें से कोई भी प्रॉपर्टी हम क्या करेंगे, लेंगे। ठीक है, उनमें से जो यहाँ यहाँ यूज यूजेबल होगी हमारे, वो प्रॉपर्टी हम सिलेक्ट करेंगे और इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करके हमें देखना है। ठीक है बच्चों, देखिए हमें क्या करना है। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर हमें मल्टीप्लाई के साथ मल्टीप्लाई के साथ क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव होता है। ठीक है ना, रैशनल नंबर क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन के साथ क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव होता है। तो हमें देखिए यहाँ पर दो फ्रैक्शंस दिख रही है और ये दो फ्रैक्शंस दिख रही है, जिनके अंदर हमें क्या दिख रहा है, हमें दिख रहा है यहाँ पर ये कोई बी नंबर हो सकता है, ये ए नंबर हो सकता है। ठीक है बच्चों, और ये हो सकता है ए और ये हो सकता है सी। हम इसे मान लेते हैं क्योंकि हमें क्या दिख रहा है यहाँ पर थ्री बाय फाइव और three by five common number दिख रहा है। तो हम अब यहाँ पर क्या लगाएंगे, डिस्ट्रीब्यूटिविटी लगाएंगे। सबसे पहले हम प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे जिसे कहेंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। देखिए हमें इनको क्या करना है, पहले हमारे पास तीन पेयर ऑफ फ्रैक्शंस हैं, फर्स्ट ये है, सेकंड ये है और थर्ड ये है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले दो पेयर्स को साथ में लिखना है। माइनस टू अपॉन थ्री हमारे पास है। ठीक है बच्चों, हमें हमारे पास है थ्री अपॉन फाइव। ठीक है, अब इस वाले को हम लिख देंगे, पूरे टर्म को आगे लिख देंगे इसके साथ में। ठीक है, ठीक है बच्चों, ये दोनों टर्म को हमने साथ में लिख दिया और अब हम लास्ट में जो है वो लिखने वाले हैं फाइव अपॉन टू। हमने कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ किया है यहाँ पर? हमने किया है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ किया है? एसोसिएटिव प्रॉपर्टी का यूज़ करके हमने ये आंसर, हमें ये हमने ये स्टेप लिखा है। अब हम जो है देखिए अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम करेंगे थ्री अपॉन फाइव को कॉमन लिखेंगे। क्योंकि क्यों लिखेंगे कोई बता सकता है हमने ऐसा क्यों लिखा? देखिए माइनस टू अपॉन थ्री हमारा यहाँ से बचा क्योंकि हमने थ्री अपॉन फाइव को कॉमन ले लिया है, और अब यहाँ से बचेगा हमारे पास वन अपॉन सिक्स। ठीक है, जो चीज़ जो टर्म बचने वाली है उसका क्या साइन होगा पर्टिकुलर, उस चीज़ को हमें बहुत ध्यान रखना है। ठीक है बच्चों, यहाँ से माइनस टू अपॉन थ्री बच गया और यहाँ से ये माइनस और वन अपॉन सिक्स बचा है, प्लस हम लिखेंगे फाइव अपॉन टू। ठीक है, क्या किया है हमने यहाँ पर, कौन सी प्रॉपर्टी लगाई है? हमने लगाई है डिस्ट्रीब्यूटिव। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का यूज हमने यहाँ पर किया है। ठीक है बच्चों, अब हम देखिए आगे बढ़ते हैं, हम लिखते हैं थ्री अपॉन फाइव। देखिए थ्री और सिक्स से हमें क्या लेना है, एल सी एम लेना है। थ्री और सिक्स का क्या लेना है, एल सी एम। दोनों ही जो फ्रैक्शंस हैं उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है अकॉर्डिंग टू साइन, तो हमें लेना पड़ता है एल सी एम। सिक्स और थ्री का एल सी एम हमारे पास आएगा सिक्स। हम क्या करेंगे, सिक्स में थ्री से डिवाइड करेंगे और जो मल, जो आंसर आएगा उसका मल्टीप्लाई करना है माइनस टू के अंदर। थ्री सिक्स में थ्री से डिवाइड करने से आंसर आएगा हमारा टू, टू से टू में मल्टीप्लाई करने से आंसर आ जाएगा माइनस फोर। ठीक है, अंडरस्टूड, समझे? सिक्स में थ्री से डिवाइड किया, आंसर आया टू, हमने टू में टू से मल्टीप्लाई किया विद साइन, हमने आंसर लिखा है माइनस फोर। आगे बढ़ते हैं, सिक्स में सिक्स से डिवाइड करना है और आंसर जो आएगा उसका वन में मल्टीप्लाई करना है। सिक्स में सिक्स से डिवाइड कीजिए, आंसर आ रहा है वन, वन से वन में मल्टीप्लाई कीजिए, आंसर क्या आ जाएगा आपके पास वन। ठीक है बच्चों, यहाँ तक I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। थ्री अपॉन फाइव सेम रहेगा, माइनस फोर माइनस वन कितना आंसर आ जाएगा, ऐड होने पर आ जाएगा माइनस फाइव अपॉन सिक्स। ठीक है, प्लस हमारे पास फाइव अपॉन टू ऑलरेडी है।
ठीक है, नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगी बच्चों, देखिए ये दोनों फ्रैक्शन जो है अब क्या आने वाली है मल्टीप्लाई में। फाइव जो है वो नीचे है, ऊपर फाइव है, दोनों तरफ से क्या कर सकते हैं हम इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं। Five one is five, five one is five, और वन में माइनस थ्री से मल्टीप्लाई होने से बचेगा माइनस का थ्री, और सिक्स का वन में मल्टीप्लाई करने से बचेगा सिक्स, प्लस हमारे पास फाइव अपॉन टू है। ठीक है बच्चों, फाइव अपॉन टू हमारे पास टर्म बच रही है। इसको और फर्दर सॉर्ट आउट करते हैं। थ्री टू ज़ार कितना होता है बेटा, six, three one is three, three two ज़ार सिक्स। जो आंसर होगा माइनस वन अपॉन टू होगा, प्लस होगा फाइव अपॉन टू। अगेन देखिए इसको हम करेंगे तो टू एल सी एम आएगा, टू से टू में हमें करना है डिवाइड और माइनस वन में मल्टीप्लाई। टू से टू में डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा वन, वन से वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा माइनस वन, फिर अगेन सेम करेंगे तो बचेगा फाइव। देखिए minus one plus five answer कितना आ रहा है हमारे पास, फोर अपॉन टू, कैल कैंसिल होने के बाद बचेगा हमारे पास टू। ठीक है, तो पर्टिकुलर क्वेश्चन को हमने टू प्रॉपर्टीज़ लगाने के बाद जब सॉल्व किया तो हमारा आंसर कितना आ रहा है, हमारा आंसर इस क्वेश्चन के लिए आ रहा है टू। ठीक है बच्चों, I hope understood, you understood. हम बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टू पर। ठीक है, क्वेश्चन टू देखिए, बोर्ड पर देखिए और इसको पढ़िए बहुत अच्छे से। Write additive inverse of each of the following. जो हमारे पास कुछ नंबर्स हैं, ठीक है, बुक में और ज़्यादा हैं, मैंने कुछ इसमें से सिलेक्ट किए हैं। ठीक है, इनको हम क्या करेंगे, इनका एडिटिव इनवर्स देंगे, बाकी जो बचे हुए हैं वो आपको खुद सॉर्ट आउट करने हैं। देखिए एडिटिव इनवर्स का कॉन्सेप्ट जो है मैंने जब प्रॉपर्टी समझाई थी उसके अंदर बहुत अच्छे से क्लियर किया था, फिर मैं थोड़ा इसको आपको समझा देता हूँ कि एडिटिव इनवर्स पर्टिकुलर हम किसको कहते हैं। देखिए सपोज हमारे पास कोई नंबर है ए, हमारे पास क्या है, ए कोई रैशनल नंबर है, ठीक है, इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, ऐसा नंबर जो इस नंबर के अंदर हमें करना है ऐड। क्या करना है बच्चों, ऐसा कोई नंबर जो इसी नंबर के अंदर ऐड करने से इसकी वैल्यू जो है वो क्या आ जानी चाहिए, ज़ीरो आ जानी चाहिए। मतलब कहने का ये है कि सपोज हमारे पास ए है, हमें उसमें क्या करना है, माइनस से मल्टीप्लाई करना है। सपोज हमारे पास p upon Q कोई नंबर है, हमें क्या करना है, उसके अंदर माइनस से मल्टीप्लाई करना है। देखिए जो आंसर आएगा, क्योंकि ये माइनस माइनस प्लस माइनस बन जाएगा और ये दोनों रैशनल नंबर आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, है ना, माइनस होने से ज़ीरो बन जाएंगे। तो ये जो है हमारे क्या है, ये पर्टिकुलर एडिटिव इनवर्स हैं। ठीक है, देखिए अब हम हमारे पास क्या है, हमारे पास है two upon eight, two upon eight है और इसका हमें निकालना है एडिटिव इनवर्स। तो हमें टू अपॉन एट में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है माइनस से, तो आंसर क्या आ जाएगा, माइनस टू अपॉन एट आ जाएगा। ठीक है, so minus two upon eight will be the additive inverse of this two upon eight. Check करके देखिए कि क्या ये सही है या नहीं है। टू अपॉन एट लिखा है हमने, प्लस हम इसमें क्या करते हैं, minus two upon eight add कर देते हैं एट। ठीक है बच्चों, है ना, सॉल्व करते हैं। देखिए टू और माइनस का two, zero upon eight, answer कितना आ रहा है? ठीक है बच्चों, आंसर क्या आ रहा है हमारा, जीरो आंसर आ रहा है। ठीक है, तो ये था additive inverse of two upon eight. हम मूव करते हैं हमारे बी पार्ट की तरफ। देखिए बी पार्ट में हमें क्या करना है, हमें करना है माइनस फाइव अपॉन नाइन का एडिटिव इनवर्स फाइंड करना है। ठीक है, तो इसमें क्या करना है, पर्टिकुलर जो फ्रैक्शन जो रैशनल नंबर हमारे पास है उसमें पर्टिकुलर क्या करना है, माइनस से मल्टीप्लाई, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, जो कि हम मेंशन नहीं करते हैं, will be additive inverse. ठीक है बच्चों, मूव करते हैं हमारे थर्ड ऑप्शन की तरफ, जो कि है nineteen upon minus six. Nineteen upon minus six क्या करना है, नाइनटीन अपॉन माइनस सिक्स लिखना है। ठीक है, देखिए जब माइनस ऊपर हो, फ्रैक्शन में ऊपर हो या नीचे हो, उसका मल्टीप्लाई किसी ना किसी एक साइन से होगा ही होगा। हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि minus nineteen upon minus six लिख देंगे, ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा नाइनटीन अपॉन सिक्स। क्या आंसर आएगा, nineteen upon six. Nineteen upon six will be the additive inverse of this nineteen upon minus six. Okay, ये क्या है, this is additive inverse. Okay, this also will be additive inverse. I hope you understood. We will move on question number Next next it next is verify that. हमें क्या करना है बच्चों, वेरीफाई करना है। किसको वेरीफाई करना है, minus minus x equal x. हमें ये बताना है कि माइनस एक्स में माइनस से मल्टीप्लाई करने से आंसर जो है वो पॉजिटिव आता है, एक्स बन जाता है for particular minus thirteen upon seven. ठीक है, जो हमें वेरीफाई करना है उसकी हमें क्या लेना है, लेफ्ट हैंड साइड। ओके बच्चों, वेरीफाई करना है तो उसकी हमें क्या लेना है, स्टार्ट करना है लेफ्ट हैंड साइड से। लेफ्ट हैंड साइड माइनस क्या है, माइनस ब्रैकेट लगा देते हैं हम यहाँ पर, माइनस माइनस करते हैं। देखिए क्या लगाएंगे, ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे हम थर्टीन अपॉन सेवनटीन। ठीक है, देखिए क्या करा है हमने, हमने ये लिखा है माइनस, ब्रैकेट के अंदर ये माइनस लिखा है और पर्टिकुलर x की जो वैल्यू हमें दे रखी है माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन, वो हमने ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर लिख दी है। देखिए ये माइनस माइनस क्या बन जाएगा बेटा, प्लस बन जाएगा और आंसर हमारे पास आ जाएगा माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। ठीक है, ब्रैकेट इसको ओपन करके भी लिख सकते हैं हम, minus thirteen upon seventeen answer आने वाला है। ठीक है, हमारा जो आंसर आ रहा है वो थर्टीन अपॉन सेवनटीन है। ये लेफ्ट हैंड साइड थी और राइट हैंड साइड से हमारे पास क्या है, x है। ठीक है, x की वैल्यू क्या कह रहा है, माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। ठीक है बच्चों, देखिए L H S left hand side को हमने particular minus thirteen upon seventeen के लिए सॉर्ट आउट किया तो आंसर आ रहा है minus thirteen upon seventeen. Left hand right hand side में हमने x की वैल्यू रखी है माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। देखिए बोथ the condition में क्या है, L H S equal R H S है, तो हमने जो क्या किया है, हमने इसको वेरीफाइड कर दिया है। अंडरस्टूड, समझ में आया? ठीक है, मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ठीक है बच्चों, पढ़िए क्या है हमारा next question, find multiplicative inverse. Multiplicative inverse क्या होता है हम देखते हैं यहाँ पर। ए सपोज कीजिए हमारे पास क्या है, एक रैशनल नंबर है। हम अगर वन अपॉन ए से इस पर्टिकुलर नंबर में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास आंसर आता है, क्या बनता है, वन। हमारे पास क्या आंसर आता है, वन। तो ऐसा कोई भी पर्टिकुलर नंबर जो उस रैशनल नंबर में, उस फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई करने से हमें वन प्रोवाइड करता है, वन देता है, उसे हम कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ठीक है, suppose we are having p upon q, हमारे पास है p upon Q कोई rational number, p upon q हमारे पास एक रैशनल नंबर है। हम क्या करेंगे बच्चों, इसको इसी को रेसिप्रोकेट कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा q upon P, और फर्दर इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाने वाला है वन, जो कि क्या है, एक मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी ऐसा नंबर होता है जिसका मल्टीप्लाई करने से उस पर्टिकुलर नंबर में कोई इफेक्ट नहीं होता है। समझ में आया होगा। देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ठीक है बच्चों, देखिए क्या हो जाएगा, minus thirteen upon nineteen particular इस नंबर के लिए हम लिख देंगे नाइनटीन को ऊपर माइनस थर्टीन को नीचे। ठीक है, रेसिप्रोकल हमें इसको लिखना है और हम इसे चाहें तो प्रूफ या चेक करके देख सकते हैं कि क्या जो नंबर हमने लिखा है वो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है या नहीं है। Minus thirteen upon nineteen multiply हम लिखेंगे nineteen upon minus thirteen, check करेंगे नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन, नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन, माइनस थर्टीन आपस में कैंसिल आउट होने से हमारे पास जो है वो आंसर आएगा one. One is multiplicative identity and nineteen upon minus thirteen is multiplicative inverse of thirteen upon nineteen. तो ये हमारा सबसे पहला आंसर हो जाएगा। क्या लिखेंगे इसे हम, इसे लिखेंगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ठीक है बच्चों, समझ में आया आपको, है ना। नेक्स्ट में हमारे पास क्या है, हमारे पास दो फ्रैक्शन है, हमें इसे फर्दर थोड़ा क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है कि ये पर्टिकुलर है कौन से फ्रैक्शन या ये रैशनल नंबर कौन सा है। तो फाइव में थ्री से हमें मल्टीप्लाई करना है, फाइव थ्रीज are होता है फिफ्टीन। ठीक है बच्चों, फिफ्टीन आ गया और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस एट सेवन सा कितना होता है फिफ्टी six, eight seven ज़ा कितना होता है फिफ्टी सिक्स। तो फिफ्टीन अपॉन फिफ्टी सिक्स हमारा ये पर्टिकुलर क्या आ रहा है, ये फ्रैक्शन या रैशनल नंबर आ रहा है। हमें बताना है इसका क्या बताना है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो हमें क्या लिखना है इसको, फिफ्टी सिक्स अपॉन फिफ्टीन क्या हो जाएगा, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ठीक है बच्चों, समझ में आया क्या किया हमने, इन दोनों ही फ्रैक्शंस को पहले मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करने के बाद हमने इसको बना दिया रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल मतलब multiplicative inverse, both are same terms. ठीक है ना, मल्टीप्लिकेटिव कहें या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहें या हम कहें reciprocal, both term are same, दोनों ही चीज़ें क्या हैं, सेम हैं। ठीक है, देखते हैं हमारे ऑप्शन नंबर थर्ड की तरफ, जो क्या कह रहा है, माइनस वन से माइनस टू से टू में मल्टीप्लाई करने से हमारे पास आंसर आ जाएगा टू अपॉन फाइव। बहुत ईजी है, minus two upon five sorry plus two upon five आ गया है। तो इसके लिए क्या बन जाएगा, five upon two will be the multiplicative inverse. ठीक है बच्चों, आया आपको समझ में? ये सारे ये तीन जो हैं हमारे कुछ क्वेश्चंस थे, पर्टिकुलर क्वेश्चन नंबर फोर से हमने लिए थे। बचे हुए जो इसके हैं पार्ट्स वो हमें आप खुद सॉल्व करना है, जो हमारे क्या हैं अब होमवर्क है। हम बढ़ते हैं किसके ऊपर, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं, मूव करते हैं। क्या क्वेश्चन है जरा रीड कीजिए अच्छे से। Multiply six upon thirteen by the reciprocal of minus seven upon sixteen. ठीक है बच्चों, देखिए क्या करेंगे हम, हम करेंगे सॉल्यूशन। क्या करना है हमें, करना है है ना, we have to multiply multiply six by thirteen, ठीक है, by reciprocal of, by reciprocal of means क्या होता है बेटा, six upon minus seven, sixteen upon minus seven. ये क्या है हमारा रेसिप्रोकल है किसका, sixteen upon sorry minus seven upon sixteen का। ठीक है, मूव करेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। देखिए कुछ कॉमन इसके अंदर है क्या, इसके अंदर कुछ भी कॉमन नहीं है जो कि हम क्या कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, कैंसिल आउट कर सकते हैं। हमने क्या करना है अब, ऊपर वाले नंबर्स का क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, six six are thirty six and six one is six plus three कितना हो जाएगा nine, it will be ninety six. Thirteen और सेवन का मल्टीप्लाई हम कर लेते हैं, This will be twenty one ninety one. पर क्या हो रहा है यहाँ पर, हमें आंसर में क्या लगाना है, माइनस का साइन, क्योंकि हमारे पास जो न्यूमरेटर है वो एक नेगेटिव नंबर है। ठीक है बच्चों, बात समझ में आ गई। मैं एक बार और इसको रिपीट कर देता हूँ। Multiply six upon thirteen, six upon thirteen का हमें मल्टीप्लाई करना है by the reciprocal of, reciprocal of means minus seven upon sixteen का हमें रेसिप्रोकल बनाना है, मतलब हमें सिक्सटीन अपॉन माइनस सेवन लिखना है और दोनों टर्म्स को, दोनों फ्रैक्शंस को मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करना है, हमारे पास ये आंसर आ जाता है। सेम टाइप के क्वेश्चंस और भी आपको एक्सरसाइज में दे रखे हैं, आपको उनको इसी तरीके से सॉल्व करना है। हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमें सॉल्यूशन बताना है या सॉल्व करके बताना है, सॉरी सॉल्व नहीं करना है, हमें बताना है कि क्या ज़ीरो पॉइंट थ्री जो है क्या है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है किसका, three is to one by three का। Three is to one by three हमारे पास एक पर्टिकुलर फ्रैक्शन है, इस फ्रैक्शन का ज़ीरो पॉइंट थ्री मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है या नहीं है ये हमें बताना है, और अगर है तो क्यों है या क्यों नहीं है, ठीक है, रीज़न बताना है। तो रीज़न आउट करने के लिए हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन। देखिए हमारे पास क्या है, हमारे पास है ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक है, ये फ्रैक्शन, ये हमारे पास एक डेसिमल नंबर है। डेसिमल नंबर को हम थोड़ा इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, हम इसे फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट करेंगे। डेसिमल की प्लेस पर लिखेंगे वन, और क्योंकि हमारे पास एक डिजिट और पीछे बच रहा है हम यहाँ पर लगाएंगे ज़ीरो, आंसर हो जाएगा हमारा थ्री अपॉन टेन। ठीक है, पॉइंट थ्री या डेसिमल थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री अपॉन टेन। हमें क्या करना है, इसको भी करना है सॉल्व, क्योंकि ये भी प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है, प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है। थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन कितना हो जाएगा, टेन अपॉन थ्री। ठीक है बच्चों, क्या आया है, three is to one by three को सॉल्व करने से हमारे पास आंसर आया है टेन अपॉन थ्री। हमें क्या चेक करना है, अब हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, ऑन मल्टीप्लाइंग, मल्टीप्लाई करने से देखते हैं कि क्या आंसर आता है। थ्री अपॉन टेन हम लगाएंगे साइन ऑफ मल्टीप्लाई और टेन अपॉन थ्री। ठीक है बच्चों, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, सब जगह बचेगा सिर्फ और सिर्फ वन। ठीक है, हमें अब इसमें क्या देना है बच्चों, हमें देना है, क्या लिखना है, हमारा जो आंसर होगा वो होगा यस, और वाई में हम लिखेंगे on multiplying both we are getting one. ठीक है, ये हमारा आंसर होगा कि जो हमें दिए गए दिया गया नंबर है वो क्या है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। क्यों है? क्योंकि हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो आंसर हमारे पास आ रहा है वन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम अब करेंगे मूव, जो कि है, ठीक है, वन वर्ड टाइप आंसर है। हमें इसको देना है कि वन वर्ड में आंसर क्या आएगा। देखिए, a rational number that does not have reciprocal. देखो बच्चों, ऐसा नंबर बताना है जिसका क्या नहीं होता है, रेसिप्रोकल नहीं होता है। वो क्या है, वो नंबर है हमारे पास ज़ीरो। वो हमारे पास क्या है, ज़ीरो है। ठीक है, the the rational number that are equal to their reciprocals. Reciprocals के इक्वल नंबर कौन कौन से होते हैं, वन एंड माइनस वन। अभी आप लिख लीजिए, इसको थोड़ा मैं समझा देता हूँ। The rational number that is equal to its negative, तो ऐसा रैशनल नंबर जो इसी के नेगेटिव के इक्वल होता है वो होता है ज़ीरो। ठीक है, ये जो तीन हमने आंसर लिखे हैं इनको मैं थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात ये कह रहा है कि अगर हमारे पास ज़ीरो कोई रैशनल नंबर है तो इसका हमें क्या देखना है, रेसिप्रोकल, जो कि पॉसिबल नहीं है। One upon zero, one upon zero जो होता है एक ऐसा नंबर होता है जो कि क्या है, not defined है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, अब तक हम फाइंड नहीं कर पाए हैं। तो it means zero का क्या नहीं होता है, रेसिप्रोकल नहीं होता है। ठीक है, देखते हैं सेकेंड टर्म क्या कह रही है। ऐसे रैशनल नंबर हमें देखना है जिसके रेसिप्रोकल उन्हीं के इक्वल हो, तो वो कौन से होते हैं। देखो बेटा, वन वन का रेसिप्रोकल देखना है तो वन अपॉन वन लिखेंगे, it means ये वन और ये वन ही बन रहा है ना, वन अपॉन वन क्या लिख होता है, वन होता है। सपोज हमारे पास है माइनस वन, माइनस वन का रेसिप्रोकल माइनस वन। इस टर्म को, इस पर्टिकुलर टर्म को मल्टी थोड़ा फर्दर कैलकुलेट करने से हमारे पास आंसर तो क्या आ रहा है, माइनस वन ही आ रहा है ना। तो इसका मतलब क्या है कि वन और माइनस वन खुद के रेसिप्रोकल नंबर भी हैं। ठीक है, और ऐसा नंबर जो क्या हो, उसका नेगेटिव जो हो रैशनल नंबर हो, है ना। देखिए हम क्या करते हैं, ज़ीरो में माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आ रहा है, ज़ीरो खुद आ रहा है। ठीक है, तो ये इसके नेगेटिव के भी इक्वल है। ठीक है ना, तो आपको समझ में आया होगा।
हम मूव करते हैं नेक्स्ट हमारे fill in the blanks question पर। ठीक है, बताइए जरा, जीरो हैज क्या होगा? No reciprocal. Sorry मैं यहाँ पर कलर चेंज कर देता हूँ, क्या बन जाएगा यहाँ पर? Zero has no reciprocal, zero का कोई रेसिप्रोकल नहीं होता है। हमने अभी देखा जस्ट कि हमारे पास वन और माइनस वन है जो कि क्या है, उनके खुद के रेसिप्रोकल के इक्वल है। ठीक है, the reciprocal of one upon x, one upon x का रेसिप्रोकल क्या होगा? एक्स को ऊपर लिखना है, वन को नीचे लाना है और इसे हम क्या लिख सकते हैं, एक्स। ठीक है बच्चों, वन अपॉन एक्स का रेसिप्रोकल जो होगा वो क्या होगा, एक्स होगा। The product of two rational numbers is always क्या बनेगा, रैशनल नंबर बनेगा। ठीक है, जब हमने बहुत सारी प्रॉपर्टीज सारी प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, डिटेल डिस्कस किया था, उसमें हमने देखा था कि रैशनल नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं, प्रोडक्ट निकालते हैं तो क्या बनता है, खुद एक रैशनल नंबर बनता है। The reciprocal of minus five, minus five हमारे पास है एक नंबर और इसका हमें निकालना है रेसिप्रोकल, क्या आंसर आएगा, minus one one upon minus का फाइव। ठीक है, चेक करते हैं, अगला पढ़ते हैं। The reciprocal of a positive rational number is क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर है नंबर और यहाँ पर है पॉजिटिव। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमारी exercise one point one and होती है। जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए होमवर्क है, आपको खुद प्रैक्टिस करना है। ठीक है, इससे इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने एक्सरसाइज वन पॉइंट वन को डिस्कस किया है। इससे पहले वाले प्रीवियस वीडियो में हमने किया है क्या किया है, इंट्रोडक्शन और प्रॉपर्टीज़ को डिटेल डिस्कस किया है। और जो नेक्स्ट वीडियो आएगा या नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो है उस होगा उसमें हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट टू। तो मिलते हैं हम एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में। धन्यवाद।